Audio Jungle. Rewa के सर्वाधिक भीड़ भाड़ वाले इलाके जय स्तंभ से स्टेचू चौराहे के बीच नगर निगम के सामने दो शराबी झूमते हुए नजर आए, जमकर मचाया उत्पात।
झूम बराबर झूम शराबी। अगर शराबी शहर में सर्वाधिक भीड़ भाड़ वाले इलाके में झूमने लगे तो कुछ लोग ऐसा ही गाना गाने लगते हैं। यह नज़ारा आज रीवा में नज़र आया। रीवा के सर्वाधिक भीड़ वाले इलाके जय स्तंभ से स्टैचू चौराहे मार्ग में नगर निगम के सामने यहाँ कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने में नज़र आया, जहाँ दो शराबी शराब के नशे में डगमगाते हुए कभी ठेले से भिड़ते, कभी किसी वाहन से टकराते चले जा रहे थे। हालांकि एक शराबी कम शराब के कम नशे में था, वह दूसरा शराबी को संभालते हुए नजर आया। सीधा सा अर्थ है, दो शराबी जा रहे थे, एक शराबी को कम चढ़ी थी, दूसरे को ज़्यादा चढ़ी थी। जहां गुजरते हुए वह लोगों को परेशान कर रहे थे, जिसके चलते राह चलते लोग काफ़ी परेशान हुए। कुछ लोग चुपचाप बगल से निकलते चले गए, कुछ लोग वीडियो बनाकर VIRAL करने लगे। इसको मज़ेदार और दुखद दोनों कहा जा सकता है। शराबी शराब के नशे में जिस तरीके की हरकत कर रहा था, उसको देखकर कुछ लोगों को मज़ा आ रहा था। वहीं दूसरी ओर उसका साथी जो थोड़ा कम नशे में था, वह उसको संभालते हुए लगातार परेशान हो रहा था। वैसे भी मार्च का महीना है, शराब के ठेके में शराब सस्ती होगी, बड़े बड़े शराब के बोर्ड लगेंगे, सबसे सस्ती दुकान यही है। ऐसे में इस तरीके के नज़ारे आम होंगे, जिस तरीके से आप अपनी स्क्रीन पर साफ तौर से देख रहे हैं। एक शराबी डगमगाता हुआ चला जा रहा है, उसको पकड़े हुए व्यक्ति भी शराब के नशे में है, लेकिन उसने थोड़ा कम पी है, उसको थोड़ा कम चढ़ी है। हमारी टीम ने भी यह नज़ारा देखा, इसे अपने कैमरे में कैद किया, शराबी से बातचीत करने की कोशिश की, उसने ऐसा क्यों किया, उसने इतनी ज़्यादा शराब क्यों पी, लेकिन वह शराब के इतने नशे में था, कुछ भी बोलने बातचीत करने की स्थिति में नहीं था। हम आपकी स्क्रीन में लगातार दिखा रहे हैं शराबी का वह वीडियो जो आज हमारी टीम ने नगर निगम के सामने जय स्तंभ से स्टैचू मार्ग में बनाया। किस तरीके से सड़क में डगमगाता हुआ चला जा रहा है दो शराबी, किस तरीके से अंगूर के ठेले में खड़े होकर अंगूर ले रहे हैं, फिर डगमगाते चले जा रहे हैं, उसको किसी की भी कोई चिंता नहीं। एक शराबी शराब के बेहद नशे में, दूसरा कम नशे में है।
यह इलाका सर्वाधिक भीड़ वाला इलाका है। यहाँ पर दिन भर जाम की स्थिति निर्मित होती है, गाड़ियों की आवाजाही बनी रहती है। ऐसे में दुर्घटना भी हो सकती है। इस इलाके में पुलिस भी दिन भर नजर आती है, लेकिन यह शराबी शराब के नशे में काफ़ी देर तक उत्पात मचाता रहा। इस दौरान पुलिस का भी पता नहीं रहा। माना जा सकता है शराबी को देखकर शायद पुलिस भी वहां से हट गई हो। साफ तौर से दिख रहा है, डगमगाते हुए दोनों चले जा रहे हैं। एक संभाल रहा है, दूसरा लगातार उसके बाद भी उसकी पकड़ में नहीं आ रहा। हालांकि दोनों ने पी रखी है। हमने उनसे बात करने की कोशिश की, किस तरीके से वो बोल रहे थे, आइए आपको सुनाते हैं।
कहाँ के रहने वाले हैं? हम आए बधरा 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 बधरा। आते हैं बनिया ये सुन।
Audio Jungle. Audio Jungle.